रुख करें दुर्ग की ओर, जहाँ दुर्ग नगर निगम द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हितग्राहियों को समय सीमा बढ़ाने का छलावा दे राशि फिर भी महंगी पर पूर्व सभापति देवांगन ने सरकार से किश्त नहीं, प्रीमियम राशि कम करने की की मांग।
शहरी क्षेत्रों में निवासरत आवासहीन गरीब किराएदारों को सस्ते कीमत पर पक्के मकान देने केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही प्रधानमंत्री आवास योजना पर छत्तीसगढ़ की सरकार द्वारा व्यवसायी सोच व भारी कीमत पर आवंटन की नीति के चलते मकान लेने से कतरा रहे गरीबों के हितों को लेकर भाजपा द्वारा मोर मकान अधिकार के तहत आवाज उठाई, जिसके चलते अब गरीबों को पक्के मकान देने की नीति में बदलाव किया गया। वहीं इस पर पूर्व सभापति दिनेश देवांगन ने आरोप लगाते हुए ऊँट के मुँह में जीरा का उदाहरण देते हुए बताया कि मकान आवंटन के लिए पूर्व के तय किए गए तीन लाख पचहत्तर हजार की राशि मामूली घटाकर हितग्राही अंशदान छह किस्त के बजाय दस किस्त कर दिया गया। इस संबंध में न्यूज़ टीम को अपनी प्रतिक्रिया दी।
मामले में गुमराह किया जा रहा है। प्रधानमंत्री जी ने सबको आवास योजना के तहत 2022 तक सबको मकान मिले। इस निमित्त यहाँ पर दुर्ग शहर में करीब करीब 1426 मकान बनाए गए थे। इसको जो आवंटन की प्रक्रिया छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार ने लागू की है, उसके तहत प्रति हितग्राही को तीन लाख पचहत्तर हज़ार अधिकतम राशि देना है। पहले इनको छः किस्त में देना था, जिसमें पहला राशि एक लाख छः हज़ार समथिंग कुछ था, उसको छः किस्तों में करीब पूरी राशि को देना था। भारतीय जनता पार्टी ने इस मुद्दे को लेकर लगातार प्रदेश भर में आंदोलन कर रही है और इसके दबाव में आकर छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार ने इसकी किस्तों को बढ़ा दिया है। पहले छः किस्त में देना था पैसा, अब छत्तीस छत्तीस हज़ार करके दस किस्तों में देना है। और स्थानीय प्रशासन ने अपनी हिस्से की जो लागत राशि है वो दस परसेंट कम किया है, जिसे तीन लाख पचहत्तर हज़ार की जगह में हितग्राही को तीन लाख साठ हज़ार देना पड़ेगा। इस तरह से एक गोलमोल रवैया है। छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार नहीं चाहती कि गरीबों को मकान मिले। भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट मत है, गरीबों को वाजिब दामों में मकान मिलना चाहिए और आसान किस्तों में मिलना चाहिए, तब कहीं जाके मकान का सपना पूरा होगा। मुझे ऐसा लगता है भूपेश सरकार गरीबों के हितैषी नहीं है। इन लोगों ने जो किस्त बढ़ाकर, दस किस्त बढ़ाकर जो छत्तीस छत्तीस हज़ार की राशि तय किए हैं, ये भी संभव नहीं है। छत्तीस छत्तीस हज़ार रुपया गरीब हितग्राही हर महीना नहीं दे सकता। इन्हें कम से कम बीस किस्तों में करना चाहिए और प्रति किस्त दस हज़ार, पाँच हज़ार ऐसा करना चाहिए, तब दे पाएंगे। मुझे लगता है भूपेश सरकार से उम्मीद करना बेमानी है।
ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।